नमस्कार दोस्तों, मैं अजय सिसोदिया आपका स्वागत करता हूं हमारे चैनल Mplive पे। दोस्तों, आज मेरे साथ जो, अ, जो बैठी हैं Saumya Sharma, ये उम्र में बहुत छोटी हैं, 14 वर्ष की हैं मात्र, और देखने में भी बहुत छोटी हैं, लेकिन सुरों में बहुत बड़ी हैं, कलाकार बहुत बड़ी हैं, फनकार बहुत अच्छी हैं। सौम्या, आपका स्वागत है हमारे चैनल Mplive पे।
थैंक यू यहाँ आने के लिए और मेरा इंटरव्यू लेने के लिए। बहुत अच्छा लग रहा है आपसे मिलके।
आपका इंटरव्यू लेना तो हमारे लिए बहुत, अ, अच्छी बात है, हमने आपको बहुत फॉलो भी किया है। अ, Saumya Sharma दोस्तों, अ, दिल हिंदुस्तानी सीजन 2 की रनरअप रही हैं। अ, बेटा, मेरा पहला सवाल आपसे ये है कि इतनी छोटी सी उम्र में आप, अ, इतने बड़े शो में आपने परफॉर्म किया और उसमें दो बहुत स्पेशल मोमेंट हुए। एक आपका गाना सुन के Rekha जी की आंखों में आंसू आ गए और दूसरा आपको Kumar Sanu ने Harmonium Gift किया। तो इन दोनों में कौन सा मोमेंट आपको ज़्यादा अच्छा लगता है और दोनों के बारे में कुछ कुछ बताएं।
अ, वैसे पहले मैं बता देती हूँ, अ, आशा ज- अ, आ- आशा जी के साथ भी मेरे, अ, उनने मेरी दो चोटी करी थी, तो वो भी मेरे लिए बहुत अच्छा मोमेंट था, मतलब क्योंकि मैं उनको आइडल मानती हूँ अपना, और जब मैंने उनको पहली बार देखा तो मैं सच में मेरी आंखों में आंसू आ गए थे, क्योंकि उनका चेहरा देखते से ही सब जितने कंटेस्टेंट्स थे सब बहुत ज़्यादा खुश हुए थे कि हमें इतने बड़े स्टार से मिलने का मौका मि- मिला। और उसके बाद फिर Rekha जी जब आए थे तो मैंने उनके सामने अ, गाना गाया था शान सर के साथ, गुम है किसी के प्यार में, तो उनको काफ़ी अच्छा लगा था।
हम्म,
उसके बाद फिर मैंने उनसे रिक्वेस्ट करी थी कि मैं आपके साथ गाना गाना चाहती हूँ, उनका मोस्ट आइकॉनिक सॉन्ग मन क्यों बहका।
हम्म,
और फिर अ, मैंने उनसे बोला था कि आप उस पर लिपसिंग कीजिएगा, तो उनने लिपसिंग करी।
हम्म,
उसके बाद फिर उनने मेरे लिए एक टास्क रखा कि वो गाना गाएंगी मन क्यों बहका और मैं उस पर लिपसिंग करूँगी, तो वो काफ़ी अच्छा था।
हम्म, हम्म,
और वो मुझे देखकर उनकी आंखों में आंसू आ गए थे। उनने मेरे को 3 बार गोदी में घुमाया और वो बहुत अच्छा था वो मोमेंट।
हम्म,
और उसके बाद Kumar Sanu जी, तो अ,
जी।
Kumar Sanu जी जो थे उनने अ, मुझे Harmonium Gift किया था, तो उनके साथ अ, मैंने गाना गाया था आंखों की गुस्ताखियाँ, जो अ, मेरा सबसे सुपरहिट सॉन्ग रहा है, क्योंकि अ, वहाँ पे जब Pritam दा भी थे तो वो मेरे गाने से इतना ज़्यादा खुश हुए थे कि सारे जजेस ने मुझे स्टैंडिंग ओवेशन दिया था। और साथ ही अ, Pritam दा तो अ, जैसे जो रेलिंग होती है उस पर चढ़ के ही मेरे पास आ गए थे मेरे गले मिलने। और अ, Kumar Sanu जी ने Harmonium Gift किया था और अ, मेरे को बहुत अच्छे अच्छे कमेंट्स किए थे और बोला था कि मैं प्लेबैक के लिए ऑलरेडी रेडी हूँ। ये बात उन्होंने Pritam सर से बोली थी।
तो Pritam दा ने कभी ये बोला कि बेटा आगे कभी आपको शूट करवाएंगे या आप मेरे स्टूडियो आना, चांस देंगे?
उनने मुझसे काफ़ी बार बोला, मतलब अभी भी मेरी उनसे बात होती है तो फिर ये बोलते हैं। एक बार तो उन्होंने बुलाया भी था बट अ, मैं थोड़ी सी एग्ज़ाम्स में बिज़ी थी तो फिर नहीं जा पाई थी। बाकी वो मुझे अ, बात करते रहते हैं हम और वो आगे चल के मुझे काफ़ी चांसेस भी देंगे।
अभी आपने एग्ज़ाम की बात करी और आपकी एज में तो पढ़ाई भी बहुत ज़रूरी है, तो आप कैसे बैलेंस करते हो दोनों चीज़ों को?
बैलेंस मतलब हो जाता है, जैसे स्कूल में पढ़ाई हो जाती है और उसके अलावा मैं कोचिंग जाती हूँ, तो कोचिंग में भी अ, जो सर और अ, वहाँ के मैम्स हैं वो काफ़ी हेल्प करते हैं मेरी, और उसके अलावा फिर Singing तो मैं करती हूँ।
तो जब आप दिल हिंदुस्तानी के बाद जब आप अपने शहर वापस आई, अपने दोस्तों से मिली, परिवार से मिली, उनका क्या रिएक्शन था और वो जो आपको फेम मिला उसको आपने कैसे हैंडल किया?
सबसे पहले तो जब मैं Vidisha आई तो मेरे फ्रेंड्स को <laughs> फैमिली तो ठीक है बट फ्रेंड्स को मुझ पे डाउट था कि मैं मतलब मुझमें एटीट्यूड तो नहीं आ गया होगा और ऐसे। तो उनने मेरे को काफ़ी बार जज किया कि तू तो बहुत बड़ी Singer है, तू ऐसे ऐसे क्यों नहीं रहती कि जैसे हमें तो लगा था तू बहुत बड़ी सेलिब्रिटी है तो ऐसे हो जाएगी ऐसे। तो मैंने बोला फ्रेंड्स के लिए तो मैं वैसी ही रहूँगी और ऑब्वियसली फैमिली तो फैमिली होती है, तो उनके साथ भी अ, मैं काफ़ी अच्छे से रहती हूँ शुरू से ही। और मैं एकदम मतलब सबके साथ फैमिली की तरह रहना ही पसंद करती हूँ।
जब आप दिल हिंदुस्तानी में परफॉर्म करती थी, आप Mp से भी हैं, गाती भी बहुत अच्छा है, तो हम लोगों ने आपको बहुत वोट दिया। तो जब आप, हमको तो लग रहा था आप वो शो जीत भी सकती हैं, जब आप रनर अप रहीं तो आपको ये लगा कि ये एक अचीवमेंट है या आप कहीं ना कहीं डिसअपॉइंट हुई कि मैं रनर अप रही, मुझे जीतना चाहिए था? आपने कैसे लिया उसको?
मैं डिसअपॉइंट तो नहीं हुई क्योंकि अ, पहली बार ऐसा था कि किसी शो में मैं इतने आगे तक गई और सबसे बड़ी बात मैं उस शो में कभी भी बॉटम में नहीं आई हूँ, बॉटम में नहीं आई हूँ और वहाँ पे दिल का स्टैम्प्स जो थे वो भी मुझे सबसे ज़्यादा मिले थे, तो इस बात की बहुत ज़्यादा खुशी रही। और साथ ही अ, मुझे ये नहीं अ, चाहिए था कि मुझे जीतना ही है शो में, बट एक अ, ये भी चीज़ होती है कि मैं आगे तक जाऊँ शो में, आखिरी तक, मतलब मैं दिखा के आऊँ कि मैं ही हूँ Saumya Sharma जिस अ, जो यहाँ तक गई है शो में। क्योंकि अ, मेरे को एक चीज़ ये भी थी कि अगर मैं विनर बन जाती तो अ, मैं अपने फ्रेंड्स के साथ इतना अच्छे तरीके से, अपनी फैमिली के साथ इतने अच्छे से नहीं रह पाती, क्योंकि वो एक विनर का टैग लग जाता मेरे ऊपर। अ, तो फिर अ, सब यही समझते हैं ना कि शोज़ में बहुत ज़्यादा बिज़ी रहती है और ऐसे, तो मतलब रनर अप का मेरे लिए बहुत अच्छा कारण ये भी रहा कि मैं आगे भी अ, किसी शोज़ में जा सकती हूँ।
हाँ। आ, ये Madhya Pradesh जो है और Vidisha तो एक बहुत छोटा सा शहर है, तो यहाँ पे जनरली ये बोला जाता है कि यहाँ पे जो कलाकार होते हैं, और आपकी उम्र तो बहुत ही कम है अभी, यहाँ पे उतना एक्सपोजर नहीं है, उतना काम नहीं मिलता, आपको बॉम्बे ही जाके रहना पड़ता है। आप कैसे बेटा वहाँ उस शो तक इतने बड़े लेवल तक गए?
पहले तो मैं बहुत ज़्यादा ट्राई करती थी कि ये शोज़ मिले, पापा ने भी बहुत ट्राई किया था, बट उसके बाद फिर शोज़ से खुद ही कॉल्स आने लगे थे अ, क्योंकि अ, मैंने बहुत ज़्यादा ट्राई किया था शुरू-शुरू में शोज़ में, उसमें भी आगे तक गई थी, उसके बाद मुझे खुद ही कॉल्स आने लगे थे। तो वो कॉल्स आते थे तो वो बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी होती थी मेरे लिए कि अ, मेरे को खुद कॉल्स आ रहे हैं और मैं शोज़ के लिए जाती हूँ। तो दिल है हिंदुस्तानी में भी ऐसा ही हुआ था कि उनका कॉल आया था और फिर मैं शो के लिए गई थी। सबसे बड़ी बात उस शो का स्टैंडर्ड बहुत ज़्यादा हाई था और अ, वहाँ पे मतलब मैं मैं यहाँ तक पहुँची वही मेरे लिए बहुत बड़ी बात थी क्योंकि जब मैंने फर्स्ट ऑडिशन क्लियर करा था तो सबसे पहले तो ये लगा था इतने बड़े-बड़े लोग हैं और जो मतलब क्या वो उसमें रैप भी था, उसमें ग्रुप्स भी थे, तो थोड़ा डर लगता था कि मैं अकेली क्या करूँगी। बट फिर आखिर में कंपटीशन बढ़ा और फिर थोड़ा बहुत हुआ, बट जब मैं फर्स्ट ऑडिशन में सिलेक्ट हुई तब मुझमें एक कॉन्फिडेंस आ गया था कि मैं और आगे तक बहुत अच्छा कर सकती हूँ।
जो Reality Shows है उनको लेके ये बात हमेशा उठती है कि वो लोग कुछ पार्टिसिपेंट्स जो होते हैं उनको फेवर करते हैं या कई बार कुछ चीज़ें उसमें स्क्रिप्टेड भी होती हैं। आप तो इतने बड़े शो का हिस्सा रही हैं, आपका क्या एक्सपीरियंस है?
मेरे हिसाब से ऐसा कुछ नहीं होता है। अ, आप सोर्स बोलना चाह रहे थे शायद से, तो सोर्स
हाँ, सोर्स या किसी किसी कैंडिडेट को वो बहुत फेवर करते हैं जिसका बैकग्राउंड ऐसा लगता है कि बहुत वीक है या पुअर है तो उनको बहुत प्रमोट करते हैं। ऐसा कुछ होता है या सिर्फ अपने मेरिट पे ही पार्टिसिपेंट्स आगे बढ़ते हैं?
स्टोरी तो बस ऑडी ऑडियंस को दिखाने के लिए होती है कि अ, हाँ ये ऐसा बैकग्राउंड था, बट Singer की गायकी ज़्यादा देखी जाती है कि उसकी गायकी कैसी है, क्योंकि अगर अ, गायकी नहीं होती है तो फिर अ, सवाल भी यही उठता है कि इसकी तो गायकी भी अच्छी नहीं है तो इसको क्यों लिया। मैं मानती हूँ स्टोरी देखी जाती है, बट उससे ज़्यादा Singer की गायकी देखी जाती है कि वो कैसा गाता है।
अच्छा, अभी ये जो चैनल है Mplive, इसने 25 लाख विजिटर्स क्रॉस कर दिए हैं, 25 लैक्स। और आपकी एज के बच्चे आपको देख के भी Singing करते हैं, अपने आप से भी करते हैं, उनको पहले कोई मैसेज आप ऐसा दे दो कि उनको क्या करना चाहिए जिससे कि उनकी पढ़ाई भी चलती रहे, उनकी और उनके अंदर का जो कलाकार है वो भी जीवंत बना रहे, और फिर उसको आप समअप करना अपने किसी गाने से।
हम्म। अ, मैं ये नहीं अ, बोलती हूँ कि अ, सिर्फ बच्चों को ही मेहनत करनी चाहिए, बट अ, बच्चों के साथ उनके पेरेंट्स को भी बहुत मेहनत करनी चाहिए। अ, क्योंकि अ, बच्चा तो ठीक है गा रहा है, उसका जो भी पैशन है उसे फॉलो कर रहा है, बट अ, बच्चे के साथ उनके पेरेंट्स को भी देखना चाहिए कि वो सिर्फ पढ़ाई पढ़ाई में ना लगाएँ उसे, जो अदर एक्टिविटीज़ होती हैं उसमें भी अ, वो उसे पार्टिसिपेट करना चाहिए और जिसमें उसका मन हो, अ, चाहे वो पढ़ाई हो, डांस हो, Music हो, कुछ भी हो, उसे उसमें मतलब उस फील्ड में जाना चाहिए जिसमें वो इंटरेस्टेड है।
अब आपका कोई गाना जो आप हमारे दर्शकों के लिए गुनगुनाना चाहें?
अ, गाना <laughs> वैसे तो बहुत सारे हैं। अ, अ, मैं Dil Hai Hindustani के
हाँ, जो भी, जो भी आपको गाना हो।
तो, अ, अ, सोलो में मैंने काफ़ी सारे गाने गाए हैं। <laughs> गिनती करना मुश्किल है। अ,
अभी इस वक्त जो भी आपका मन हो रहा हो गुनगुनाने का।
हाँ हाँ ठीक है। ओ आई होली आई, ओ सब रंग लाई, बिन तेरे होली भी ना भाई हाय। ओ भरी पिचकारी, ओ सखियों ने मारी, भीगे मोरे सारे हाय हाय, तन बदन मोरा कांपे थर थर, थिनक थिन धिन थिनक धिन धिन, पिया तो से, पिया तो से नैना लागे रे, नैना लागे रे, जाने क्या हो अब आगे रे, नैना लागे रे, पिया तो से नैना लागे रे। Thank you.
Thank you so much Sharma, uh, Saumya. अ, तो दोस्तों ये थी हमारे साथ Saumya Sharma, जिनकी उम्र बहुत कम है, मैंने आपको पहले ही बोला था, लेकिन बहुत बड़ी कलाकार हैं और आगे भी इनसे बहुत उम्मीद है। ये Madhya Pradesh की शान है। और जो सबसे इम्पोर्टेंट बात इन्होंने बोली है कि हर पेरेंट्स को अपने बच्चों को सपोर्ट करना चाहिए, तो वो भी एक दिन Saumya Sharma बन सकते हैं। आप देख रहे हैं Mp लाइव। धन्यवाद।